बच्चों के फ्यूचर के लिए चुनिए best educational platform Singhania educational institute, co educational English medium CBSE inter college, Sitapur का best and most consistent private CBSE school.
CCTV secure campus, GPS enabled transport system, golf coaching, STEM practice, coding, artificial intelligence, robotics, and many more. Admission open.
अक्सर लोग नारियल पानी पीने के बाद उसकी मलाई को बेकार समझकर फेंक देते हैं। यदि आप भी ऐसा करते हैं तो भूलकर भी ऐसी गलती ना करें, क्योंकि नारियल की मलाई कई पोषक तत्वों से भरपूर होती है या कई तरह के स्वास्थ्य के लाभ को प्रदान भी करती है। नमस्कार, आप देख रहे हैं eye India और मैं हूं बबीता सिंह गौर। जी हां, इससे पहले हमने आपको सब्जियों में शुमार अरबी यानी कि घुइयां के बारे में बताया था, जिसमें काफी पोषक तत्व मौजूद होते हैं। आज हम आपको जानकारी देंगे नारियल के बारे में, नारियल और नारियल के पानी के बारे में। उसके मलाई जो काफी पोषक होती है। नारियल का पानी खासकर गर्मी के मौसम में हेल्दी ड्रिंक ना है बल्कि प्यास भी बुझाता है। शरीर में मौजूद इलेक्ट्रोलाइट्स की कमी को भी दूर कर इसकी मलाई को बेकार समझकर फेंकना नहीं है। गर्मी के मौसम में हेल्दी ड्रिंक ना की है सिर्फ प्यास बुझाता है बल्कि शरीर में इलेक्ट्रोलाइट्स की कमी को भी दूर करता है। इसका सेवन डिहाइड्रेशन से बचाता है। इसकी मलाई को बेकार समझकर फेंकना नहीं चाहिए। नारियल की मलाई में fibre, manganese, iron, zinc, phosphorus और पोटेशियम जैसे पोषक तत्व मौजूद होते हैं, जो कि सेहत को कई तरह से फायदा पहुंचाते हैं। नारियल की मलाई काफी पेट के लिए भी फायदेमंद होती है। फैट को बर्न करने में मदद करती है और इसमें मौजूद फाइबर हमें ज़रूरत से ज़्यादा खाने से भी रोकता है। अगर आप एक कप नारियल की मलाई खाते हैं तो आपको 3 ग्राम प्रोटीन मिलता है। नारियल की मलाई आपको वजन घटाने में भी मदद देती है, लेकिन अगर इसे ज़रूरत से ज़्यादा खाया गया तो यह वजन बढ़ने का भी कारण बन सकती है। नारियल की मलाई में फाइबर की मात्रा अधिक मात्रा में पाई जाती है, जो पाचन क्रिया के लिए फायदेमंद होती है। नारियल की कच्ची मलाई गिरी पाचन संबंधी गड़बड़ियों को ठीक करती है। पेट के बैक्टीरिया मजबूत होने से सूजन जैसी समस्याओं में लड़ने में भी मदद मिलती है। गर्मियों में नारियल का पानी ही नहीं, उसकी मलाई भी शरीर को ठंडक पहुंचाती है। नारियल की मलाई में मैग्नीज जैसे पोषक तत्व प्रतिरक्षा स्तर को बढ़ाने में मदद करते हैं। यह सूजन, viral और फंगल संक्रमण को रोकती है। रक्त शर्करा के स्तर को स्थिर करने में मदद करने के अलावा उच्च रक्त शर्करा को नियंत्रित भी करती है, यानी कि आपका ब्लड शुगर भी कंट्रोल करती है।
त्वचा को मुलायम रखने और सूजन को दूर करने के लिए नारियल की मलाई त्वचा पर लगाई भी जा सकती है। नारियल की मलाई इम्यूनिटी मजबूत करने में काफी फायदेमंद है। इसके सेवन से शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ती है। कई तरह की बीमारियों से बचाव होता है। इसके सेवन से शरीर में ऊर्जा का संचार तेजी से होता है। इसमें सैचुरेटेड फैट मौजूद होता है जो दिल को काफी अच्छा होता है, दिल के लिए। यह गुड कोलेस्ट्रॉल का अच्छा स्रोत है और बुरे कोलेस्ट्रॉल का स्तर कम करता है। इसमें पॉलीफेनॉल मौजूद होते हैं जो फ्री रेडिकल से लड़कर शरीर की कोशिकाओं को क्षतिग्रस्त होने से बचाते हैं। इसका सेवन करने से पेट में गैस, ऐंठन, अपच और कब्ज की समस्या से राहत मिलती है, क्योंकि इसमें फाइबर की प्रचुर मात्रा होती है जो पाचन क्रिया को बेहतर बनाने में मदद करता है। ऐसे ही पल पल की सूचनाओं, सब्जी सच्ची और सटीक और उपयोगी जानकारियों के लिए लगातार आप बने रहिए eye india के साथ। हमें दीजिए इजाजत, अगले एपिसोड में फिर कुछ नया लेकर आते हैं। नमस्कार।
खबर आपकी, नजर हमारी, देखते रहिए eye India.